हेलो स्टूडेंट, एजुकेशन 24 में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज का वीडियो आप सभी के लिए बहुत ही खास होने वाला है, क्योंकि आज के इस वीडियो में आपको बीए सेकेंड ईयर के फ़ोर्थ सेमेस्टर में आपका जो सब्जेक्ट है economic यानी कि अर्थशास्त्र, उसके अंदर एग्जाम में कौन कौन से क्वेश्चन आने वाले हैं, इस वीडियो के अंदर मैं आपको एग्जाम में आने वाले क्वेश्चन के बारे में बताऊँगा। सो आप इस वीडियो को ध्यान से देखिएगा ताकि एग्जाम में आने वाले क्वेश्चन के बारे में आपको पता चल सके। और जो भी स्टूडेंट बीए सेकेंड ईयर के अंदर है जिनका फ़ोर्थ सेमेस्टर के एग्जाम चल रहा है या फिर फ़ोर्थ सेमेस्टर के एग्जाम होने वाला है, वो लोग कमेंट करके जरूर बताएं कि नेक्स्ट क्वेश्चन पेपर उनको किस सब्जेक्ट के ऊपर चाहिए, ताकि आपके कमेंट के अनुसार मैं आपको क्वेश्चन पेपर दे सकूँ। तो आइए बिना किसी देरी के शुरू करते हैं और economic के अंदर एग्जाम में जो भी क्वेश्चन आने वाले हैं उन आने वाले क्वेश्चन के बारे में जानते हैं। तो यहाँ पे सबसे पहले हम लोग लघु उत्तरीय प्रश्नों के बारे में जानेंगे। तो लघु उत्तरीय प्रश्नों में पहले प्रश्न की बात की जाए तो यहाँ पे आपका पहला प्रश्न दिया हुआ है, संघीय वित्त से क्या आशय है। पहला प्रश्न कह रहा है जो संघीय वित्त है, यहाँ पे आपको बताना है कि संघीय वित्त से क्या आशय है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका दूसरा क्वेश्चन दिया हुआ है, भारतीय कर प्रणाली के गुण बताइए। दूसरे क्वेश्चन कह रहा है जो भारतीय कर प्रणाली है, यहाँ पे आपको भारतीय कर प्रणाली के गुण बताना है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका तीसरा क्वेश्चन दिया हुआ है, राजकोषीय नीति के मुख्य तत्व क्या है। तीसरा क्वेश्चन कह रहा है जो राजकोषीय नीति है, यहाँ पे आपको बताना है कि राजकोषीय नीति के मुख्य तत्व क्या है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका चौथा क्वेश्चन दिया हुआ है, कर के लाभ सिद्धांत की व्याख्या कीजिए। चौथा क्वेश्चन कह रहा है जो कर है, यहाँ पे आपको कर के लाभ सिद्धांत की व्याख्या करना है। अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका पांचवा क्वेश्चन दिया हुआ है, करों के विवर्तन की प्रक्रिया बताइए। पांचवा क्वेश्चन कह रहा है जो कर है, यहाँ पे आपको करों के विवर्तन की प्रक्रिया बताना है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका छठा क्वेश्चन दिया हुआ है, एक अच्छी कर प्रणाली की विशेषताएं बताइए। छठा क्वेश्चन कह रहा है एक अच्छी कर प्रणाली क्या होती है, यहाँ पे आपको एक अच्छी कर प्रणाली की विशेषता बताना है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका सातवां क्वेश्चन दिया हुआ है, प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष कर में क्या अंतर है। सातवां क्वेश्चन कह रहा है जो प्रत्यक्ष कर होता है और जो अप्रत्यक्ष कर होता है, दोनों में क्या अंतर होता है। यहाँ पे आपको प्रत्यक्ष कर और अप्रत्यक्ष कर में अंतर बताना है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका आठवां क्वेश्चन दिया हुआ है, प्रगतिशील एवं अनुपातिक कर प्रणाली में भेद कीजिए। आठवां क्वेश्चन कह रहा है जो प्रगतिशील एवं अनुपातिक कर प्रणाली होता है उसमें क्या भेद होता है, क्या अंतर होता है। यहाँ पे आपको प्रगतिशील एवं अनुपातिक कर प्रणाली में अंतर बताना है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका नौ क्वेश्चन दिया हुआ है, लोक आगम क्या क्या अर्थ है। नौ क्वेश्चन कह रहा है जो लोक आगम है, यहाँ पे आपको बताना है कि लोक आगम का क्या अर्थ है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका दसवां क्वेश्चन दिया हुआ है, सार्वजनिक व्यय के नियमों पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखिए। दसवां क्वेश्चन कह रहा है जो सार्वजनिक व्यय है उसके क्या नियम है, यहाँ पे आपको सार्वजनिक व्यय के नियमों पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखना है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका ग्यारहवां क्वेश्चन दिया हुआ है, बाजार विफलता क्या है। ग्यारहवां क्वेश्चन कह रहा है कि बाजार विफलता क्या है, यहाँ पे आपको बाजार विफलता के बारे में बताना है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका बारहवां क्वेश्चन दिया हुआ है, मेरिट वस्तु क्या होती है। बारहवां क्वेश्चन कह रहा है कि मेरिट वस्तु क्या होती है, यहाँ पे आपको मेरिट वस्तु के बारे में बताना है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका तेरहवां क्वेश्चन दिया हुआ है, मौद्रिक नीति किसे कहते हैं? तेरहवां क्वेश्चन कह रहा है कि मौद्रिक नीति किसे कहते हैं? यहाँ पे आपको मौद्रिक नीति के बारे में बताना है। अब वाले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका चौदह क्वेश्चन दिया हुआ है, भारतीय रिजर्व बैंक के मुख्य कार्य क्या है? चौदह क्वेश्चन कह रहा है जो भारतीय रिजर्व बैंक है, यहाँ पे आपको बताना है कि भारतीय रिजर्व बैंक के मुख्य कार्य क्या है। अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका पंद्रह क्वेश्चन दिया हुआ है, केंद्रीय बैंक पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखिए। पंद्रह क्वेश्चन कह रहा है जो केंद्रीय बैंक है, यहाँ पे आपको केंद्रीय बैंक पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखना है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका सोलह क्वेश्चन दिया हुआ है, साख नियंत्रण से आप क्या समझते हैं? सोलह क्वेश्चन कह रहा है जो साख नियंत्रण है उससे आप क्या समझते हैं? यहाँ पे आपको साख नियंत्रण के बारे में बताना है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका सत्रह क्वेश्चन दिया हुआ है, एक व्यापारिक बैंक के वर्णन कीजिए। सत्रह क्वेश्चन कह रहा है जो व्यापारिक बैंक है, यहाँ पे आपको एक व्यापारिक बैंक का वर्णन करना है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका अठारह क्वेश्चन दिया हुआ है, उच्च स्तरीय उच्च शक्ति वाली मुद्रा का उच्च स्तरीय उच्च शक्ति वाली मुद्रा का उल्लेख कीजिए। अठारह क्वेश्चन कह रहा है जो उच्च स्तरीय उच्च शक्ति वाली मुद्रा होती है, यहाँ पे आपको उच्च स्तरीय या उच्च शक्ति वाली मुद्रा का उल्लेख करना है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका उन्नीसवां क्वेश्चन दिया हुआ है, सूचकांक की विशेषताएं बताइए। उन्नीसवां क्वेश्चन कह रहा है जो सूचकांक है, यहाँ पे आपको सूचकांक की विशेषता बताना है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका बीसवां क्वेश्चन दिया हुआ है, ग्रेसम के नियम पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखिए। बीसवां क्वेश्चन कह रहा है जो ग्रेसम है उसका क्या नियम है, यहाँ पे आपको ग्रेसम के नियम पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखना है। तो टोटल आपके बीस क्वेश्चनों के जो आपसे लघु उत्तरीय प्रश्न में पूछे जाएंगे। अब आगे हम लोग दीर्घ उत्तरीय प्रश्नों के बारे में जानेंगे। तो यहाँ पे दीर्घ उत्तरीय प्रश्नों में पहले प्रश्न की बात की जाए तो यहाँ पे आपका पहला प्रश्न दिया हुआ है, आय के कर साधनों का वर्णन कीजिए। पहला क्वेश्चन कह रहा है जो आय है, यहाँ पे आपको आय के कर साधनों के बारे में बताना है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका दूसरा क्वेश्चन दिया हुआ है, करारोपण के प्रभाव का वर्णन कीजिए। दूसरा क्वेश्चन कह रहा है जो करारोपण है उसका क्या प्रभाव है, यहाँ पे आपको करारोपण के प्रभाव का वर्णन करना है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका तीसरा क्वेश्चन दिया हुआ है, करों के विवर्तन से आप क्या समझते हैं, विवर्तन की विभिन्न सिद्धांतों की व्याख्या कीजिए। तीसरा क्वेश्चन कह रहा है कि करों के विवर्तन से आप क्या समझते हैं, यहाँ पे आपको सबसे पहले करों के विवर्तन के बारे में बताना है, उसके बाद आगे आपको विवर्तन के विभिन्न सिद्धांतों की व्याख्या करना है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका चौथा क्वेश्चन दिया हुआ है, सार्वजनिक व्यय के नियमों की व्याख्या कीजिए। चौथा क्वेश्चन कह रहा है जो सार्वजनिक व्यय है उसके क्या नियम है, यहाँ पे आपको सार्वजनिक व्यय के नियमों की व्याख्या करना है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका पांचवा क्वेश्चन दिया हुआ है, गुणात्मक साख नियंत्रण से आप क्या समझते हैं। पांचवा क्वेश्चन कह रहा है जो गुणात्मक साख नियंत्रण है, यहाँ पे आपको बताना है कि गुणात्मक साख नियंत्रण से आप क्या समझते हैं। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका छठा क्वेश्चन दिया हुआ है, रिजर्व बैंक के कार्यों का वर्णन कीजिए। छठा क्वेश्चन कह रहा है जो रिजर्व बैंक के उसके क्या कार्य है, यहाँ पे आपको रिजर्व बैंक के कार्यों का वर्णन करना है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका सातवां क्वेश्चन दिया हुआ है, साख की अवधारणा को स्पष्ट कीजिए तथा साख सृजन की प्रक्रिया को समझाइए। सातवां क्वेश्चन कह रहा है जो साख है, यहाँ पे आपको साख की अवधारणा को स्पष्ट करना है तथा साख सृजन की प्रक्रिया को समझाना है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका आठवां क्वेश्चन दिया हुआ है, फिशर के मुद्रा परिमाण सिद्धांत की आलोचनात्मक।
फीसर के मुद्रा परिमाण सिद्धांत का आलोचनात्मक परीक्षण कीजिए। नौ क्वेश्चन कह रहा है जो फीसर है, यहाँ पे आपको फीसर के मुद्रा परिमाण सिद्धांत के बारे में बताना है और उसके आलोचनात्मक परीक्षण करना है। अब वाले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका दसवां क्वेश्चन दिया हुआ है, पत्र मुद्रा मान का अर्थ समझाइए तथा इसके गुण दोष लिखिए। दसवां क्वेश्चन कह रहा है जो पत्र मुद्रा मान है उसका क्या अर्थ है, यहाँ पे आपको सबसे पहले पत्र मुद्रा मान का अर्थ बताना है, उसके बाद आगे आपको इसके गुण दोषों को लिखना है। अब वाले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका ग्यारहवां क्वेश्चन दिया हुआ है, मुद्रा मान के भेद बताइए। ग्यारहवां क्वेश्चन कह रहा है जो मुद्रा मान है उसके क्या भेद है, यहाँ पे आपको मुद्रा मान के भेद बताना है। अब वाले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका बारहवां क्वेश्चन दिया हुआ है, आधुनिक अर्थव्यवस्था में मुद्रा की भूमिका की विवेचना कीजिए। बारहवां क्वेश्चन कह रहा है जो आधुनिक अर्थव्यवस्था है, यहाँ पे आपको आधुनिक अर्थव्यवस्था में मुद्रा की भूमिका के बारे में बताना है। अब वाले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका तेरहवां क्वेश्चन दिया हुआ है, मुद्रा के स्थैतिक एवं प्रावेगिक कार्यों की विवेचना कीजिए। तेरहवां क्वेश्चन कह रहा है जो मुद्रा है, यहाँ पे आपको मुद्रा का स्थैतिक और प्रावेगिक कार्यों की विवेचना करना है। तो टोटल आपके तेरह क्वेश्चन हो गए जो आपसे दीर्घ उत्तरीय प्रश्न में पूछे जाएंगे। तो इस वीडियो के अंदर मैंने आपको लघु उत्तरीय प्रश्न और दीर्घ उत्तरीय प्रश्न दोनों तरह के प्रश्नों के बारे में बता दिया। सो आप इन दोनों तरह के प्रश्नों को नोट कर लीजिए और किसी किताब से सीरीज से मिलाकर के याद कर लीजिए। तो दोस्तों आज इस वीडियो को मैं पे स्किप करता हूँ, मिलता है आपसे नेक्स्ट वीडियो में। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट करके बताइए कि आपको नेक्स्ट वीडियो किस टॉपिक के ऊपर चाहिए। Thank you दोस्तों।